So hello guys, welcome to my channel Tejuu Silai tutorial. आज हम ब्यूटीफुल सी नेक डिज़ाइन बनाने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कितनी यूनिक और कितनी प्यारी है ये, जिसके लिए सिंपल सा राउंड शेप का मैंने एक नेक लिया है जिसे हम प्यारा सा डेकोरेट करने वाले हैं। हमें क्या करना है, चार इंच के समथिंग दो फैब्रिक ले लेना है, एक Golden और जो भी Blouse हो उसी के कलर में। आप चाहो तो दोनों सेम भी ले सकते हो। हमें सिंपल कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है, जैसे हम समोसे वाली डिज़ाइन बनाते हैं ना, सेम वैसे ही हमें इसे फोल्ड करना है। Then ऊपर से हमें एक सिलाई कुछ इस तरीके से लगा लेना है। तो एक एक करके हमें सारे कुछ इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले मैं कुछ इस तरीके से ग्रे कलर में सारे बनाकर तैयार कर लूँगी। Then golden colour के भी हमें इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए बहुत आसान है ये, और जो बिगनर्स है ना ये आराम से वीडियो को देखकर बना सकते हो। तो ये देखिए ऐसे ही सारे बनाकर हमें तैयार कर लेना है। Then हम इसे अलग-अलग कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, सिलाई से बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है ना उसे हम कटिंग कर लेंगे। Then इस तरीके से फोल्ड करना है और हमारी कितनी प्यारी जो लीफ है बन के रेडी हो जाती है। ऐसा लगता है कि ये रोज़ की लीफ है, कुछ इसी तरीके से इनका जो शेप है वो बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए कितना आसान है ये, फिंगर की हेल्प से ब्यूटीफुल सी जो डिज़ाइन है हमारी बन के रेडी हो जाती है। जैसे हम ये कर रहे हैं ना वैसे ही हमें Golden लीफ भी बनाकर तैयार कर लेना है। एक एक करके सारे लीफ हमें कुछ इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेना है। इजली और जल्दी से बन के रेडी हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, ये एक दूसरे से ज्वाइन रहते ना, इसे हमें अलग-अलग कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से अलग-अलग करने के बाद जो सिलाई हमने लगाई है उसे नीचे का जो हिस्सा होता है ना उसे भी हम कटिंग कर लेंगे और इस तरीके से रख लेंगे। ये देखिए कटिंग करके इस तरीके से रख लेना है। अब इसी तरीके से मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब बारी आती है अटैच करने की। जो सिंपल सा राउंड शेप का नेक है उसे मैंने सेंटर में एक लाइन कर ली है ड्रॉ, ताकि मुझे सेंटर का पता चले। और जो लाइन है ना उसकी थोड़ी सी दूरी पर हम इस तरीके से लीफ को रखेंगे और सिलाई लगाते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। जो हमारा नेक है उसकी जो किनारे है ना उससे थोड़ा सा दूरी हमें बनाकर रखनी है, ज़्यादा पास से नहीं सिलाई लगाना है, थोड़ी सी दूर से ही सिलाई लगाना है, ताकि जब भी हम लेस लगाएं, क्योंकि ना हम यहाँ पे पाइपिंग लगा रहे हैं ना कैनवस का यूज़ कर रहे हैं, कोई भी हम एक्स्ट्रा कपड़ा यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम बस लेस लगाएंगे। इसलिए लेस जब भी हम लगाएंगे ना तो फिनिशिंग आना चाहिए। इसलिए हम क्या करेंगे, थोड़ी सी दूरी पर हम इस तरीके से सिलाई लगाएंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना वो हम कट कर पाए। ये देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक इस तरीके से हम कट कर ले रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से। और नीचे वाला जो नेक है ना उस नेक की जो लाइन है उससे बाहर बिल्कुल भी फैब्रिक नहीं जाना चाहिए। आप देख सकते हो जितने भी मैंने लीफ अटैच किए हैं ना कोई भी लीफ इस तरीके से बाहर नहीं गई है, सेंटर में ही है। ऐसी दूसरी तरफ भी हम कर लेते हैं। चलिए ये देखिए, दूसरी तरफ भी मैंने कर ली है, इसे मैंने साइड में रखा। फिलहाल हम सेंटर में लगाने वाला जो हमारा ब्यूटीफुल सा flower होता है ना, वो बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। और ये जो flower है वो भी उसी तरीके से बनाकर रेडी करना है जो हमने पहले वाले जो लीफ बनाकर रेडी की ना, उसी तरीके से। वो पहले वाले की जो फैब्रिक है उसकी जो चौड़ाई और लंबाई थी वो चार इंच की, इसकी तीन इंच के समथिंग थी। तो ये जो flower है छोटा सा बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए, आप चाहो तो छोटी सी फिंगर का यूज़ कर सकते हो। ये देखिए इस तरीके से जैसे हमने दूसरी लीफ बनाकर रेडी कर ली है, वैसे ही हमें ये वाली भी बनाकर रेडी कर लेना है। तो कम से कम पाँच लीफ आपको बनाकर तैयार करना है ऐसी वाली। पांचों को हम एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख लेंगे। आप चाहो तो ग्लू गन की हेल्प से चिपका सकते हो या फिर हाथों की सहायता से सुई धागे की हेल्प से ये flower को आप बना सकते हो। मैं शॉर्टकट में बना लूँगी, सीधे मशीन पर कुछ इस तरीके से मैं रख लूँगी। देन हमें सेंटर में अच्छी तरीके से सिलाई लगा लेना है और राइट साइड भी हमें सिलाई लगा लेना है ताकि ये मजबूती से बने और एक भी लीफ इसकी ढीली ना पड़े और ना ही निकले ना टूटे। इस तरीके से हमें मजबूती से सिलाई लगा लेना है। दो बार मैं लगाऊँगी, पहले एक बार ये लगा ली और दूसरे जब अटैच करेंगे ना तब लगाएंगे। डोरी लेना है, सिंपल से बन लगाए हैं मैंने राइट साइड, जो हम नॉर्मल वाले Blouse को लगाते हैं ना वो वाले। अब बारी आती है लेस लगाने की। जब भी हम लेस लगाए ना तो इस बात का ध्यान रखें, सबसे फर्स्ट वाली जो लाइन आती है ना नेक की, तो उस नेक की लाइन पर ही हमारी लेस का बॉर्डर हो, यानी कि उसकी लाइन हो, इस तरीके से हम सिलाई लगाएं। और दूसरी तरफ जब भी हम सिलाई लगाए ना तो अच्छी तरीके से लगाए, मजबूती से, ताकि ये जल्दी से निकले ना। और जो हमने लीफ लगाई है उसका जो सेंटर वाला पार्ट होता है जिससे धागे वागे बहुत निकलते हैं, वो बिल्कुल लेस के सेंटर में आना चाहिए ताकि हम कितना भी इसको यूज़ करें इसके धागे बिल्कुल भी ना निकले और ना हमारी लेस निकले और फिनिशिंग में ये नेक हमारा बनके तैयार हो जाए। सेंटर में डोरी लगाना है हमें और इसी के ऊपर हम flower लगा लेंगे। आप अगर bignners हो तो आप हाथों की हेल्प से flower लगा सकते हो। अगर आप अच्छे तरीके से ये लगा सकते हो मशीन पर तो आप मशीन पे भी अटैच कर सकते हो। ये देखिए आराम आराम से करना है, जल्दबाजी नहीं करना है और ये अटैच हो जाता है। सिलाई अच्छे से पतली लगाए, मजबूती में लगाएं। देन सेंटर में डेकोरेट करने के लिए आप छोटा सा कोई भी flower हो, बटन हो, वो लगा सकते हो और ईजिली हमारी जो डिज़ाइन है बन के रेडी हो जाती है। आगे हमारी डायमंड वाली प्रोसेस अभी बाकी है, वो हम कर लेंगे। लेकिन अगर उससे पहले आपको ये डिज़ाइन थोड़ी भी अच्छी लगी हो ना गाइस तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक पे लेके आऊँ ये भी मुझे बता देना। तो चलिए फटाफट से हम मोती भी अटैच कर लेते हैं। कुछ भी नहीं करना है, सुई और धागे की हेल्प से सिंपली हमें कुछ इस तरीके से मोती अटैच कर लेना है और पीछे हम एक नोट लगा लेंगे ताकि ये मोती बिल्कुल भी ना निकले। आप चाहो तो धागा कट कर सकते हो या फिर रेगुलर इस तरीके से चलने दे सकते हो। ये देखिए दूसरी तरफ भी हम मोती अटैच कर लेंगे और एक एक करके ना सारे लीफ में हमें मोती अटैच कर लेना है ताकि ये बिल्कुल भी उचके ना और अच्छे से अपनी जगह पे स्थिर रहे।
देन आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन हमारी बनके रेडी हो चुकी है। ये कलर ग्रे और Golden का कॉम्बिनेशन था। आप पिंक कलर में ये बना के देखना, आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो ना गाइस, लाइक ज़रूर करना। Thank you.